स्वागत है आपका आपके अपने चनल स्टडी विद मोटिवेशन में तो इस वीडियों बात करने वाले हैं UPCC, VPO, Video, SKP, भरती 2018 के बारे में कि जोहनी के लिटेस्ट अपडेट क्या है तो आप लोग साथ मैंने सेयर किया था Video, SKP, समाज कल्याड परवेक्षक जो आपका समाज कल्याड विभाग की दो पत्ते उनके बारे में कि इनका जो लेटर है जो आपका डाकुमेंट परिक्षण के लिए जो लेटर है भेहरतियों को यह प्राप्त हो रहा है तो बहुत सरे भेहरतियों के लगतर कमेंट आ रहे थे कि VPU 2018 के बारे में भी लेटेस्ट अपडेट दीजी कि लेटेस्ट अपडेट क्या है VPU 2018 ग्राम पंचायत अधिकारी 2018 की क्या लेटेस्ट अपडेट है कहां तक प्रक्रिया पूरी हुई है तो अगर हम बात कर लेते हैं जिला अवंटन की क्योंकि आपसे मैंने बताया था कि जिला अवंटन की प्रक्रिया चल रही है अपने अंतिम चलन पे तो अब जो जिला अवंटन की प्रक्रिया है वो अभी चल रही है अभी कम से कम आपको 8 से 10 दिन 8 से 10 दिन का इंतजार करन पढ़ सकता है जो जिला आउंटेन के प्रकिया है उसे पूरा होने में तो उसके बाद आपकी जो फाइल है वो जो जितनी भी जिस डिस्ट्रिक में है उस सारे डिस्ट्रिक में भेज दी जाएगी विभाग के द्वारा तो उसके बाद अभी आपको थोड़ा इंतजार करना पढ़ेगा क्योंकि जिला आउंटेन के प्रकिया आप ही चल रही है विभाग के द्वारा और उसके बाद आपकी फाइल जो है डिस्ट्रिक में भेजी जाएगी तो अभी आठ से दस दिन का टाइम आपका लग सकता है ग्राम पंचायता दिकाई 2018 के बारे में मैं ये बात क पता ही है कि जो ग्राम विकास अधिकारी और समाज कलनाड परवेक्षक के पत्ते आपके समाज कलनाड विभाग के तो समाज कलनाड विभाग के दोरा उनको लिटर भेजा जा रहा है और उनकी जो है लगतार चौदा किसी अभ्यार्थी का 14 अक्टूबर किसी 15 16 17 इस तरीक किसी अभ्यार्थी को 15 को किसी 16 को किसी 17 को किसी 18 किसी अभ्यार्थी को 18 अक्टूबर को जो है बुलाया गया है तो अगर मैं VPO 28 की बात करूं तो अभी आपको थोड़ा सा इंदिजार करना पड़ सकता है तो 8 से 10 दिन का भी इंदिजार करना पड़ेगा भी और आपको जि करूंगा तो यह महत्पूर्ट वीडियो था जो मुझे आप लोगों साथ सेयर करना था वीडियो पसंद आया हो लाइक कर लिजेगा अगर आप चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि जो भी ले टेस्ट अपडेट होगी वह आपको इस चैनल के माद